इस लेसन में हम डिस्कस करेंगे decision tree regressor. इससे पहले कि पाइथन पे काम शुरू करें, मैं आपको इसका थोड़ा सा कॉन्सेप्ट बता देती हूँ ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए और आपको काम करने में भी बहुत ज़्यादा आसानी हो। और कोशिश करती हूँ कि इसको मैं बहुत ज़्यादा आसान आपके लिए बनाऊँ। देखिए होता क्या है ये Decision Tree Regressor. मैंने आपको सुपरवाइज बताया था कि Machine Learning में हमारे पास है supervised learning, right. Supervised learning में हम पढ़ते हैं रेग्रेशन से रिलेटेड मॉडल्स तैयार करते हैं और क्लासिफिकेशन से रिलेटेड हम मॉडल्स तैयार करते हैं। यानी इस तरह का अगर डाटा मौजूद होता है तो हम रेग्रेशन अप्लाई करते हैं या क्लासिफिकेशन अप्लाई करते हैं। तो डिसीजन ट्री दोनों को सपोर्ट करती है, यानी क्लासिफिकेशन के क्वेश्चन है तो भी आप डिसीजन ट्री यूज़ कर सकते हैं, अगर रेग्रेशन से रिलेटेड क्वेश्चन मौजूद हैं तो भी आप डिसीजन ट्री यूज़ कर सकते हैं। लास्ट लेसन में मैंने बहुत अच्छी तरह आपको क्लासिफिकेशन बताया था कि डिसीजन ट्री को हम क्लासिफिकेशन के लिए कैसे यूज़ करते हैं। इस लेसन में हम फोकस करेंगे कि हम रेग्रेशन के लिए कैसे यूज़ करते हैं डिसीजन ट्री को, इसलिए इसको decision tree regressor कहते हैं। देखें यहाँ मैंने आपके लिए एक डाटा तैयार किया हुआ है। यहाँ पे ये ब्लू और रेड आपके पास डाटा सेट्स मौजूद हैं। मैं अगर आपसे कहती हूँ कि यहाँ से आप एक प्रेडिक्टेड लाइन ड्रॉ करें, आप कहीं से भी इस डाटा में लाइन ड्रॉ करेंगे तो ये मुमकिन ही नहीं है कि सारे पॉइंट्स आपके कवर हो जाएं। इवन के सपोर्ट वेक्टर रेग्रेसर जिसमें कि एक कर्व की सूरत में हमारे पास लाइन आती है, नॉन लीनियर आती है, वो भी इन पॉइंट्स को कवर नहीं करती। तो इसके लिए क्या होता है decision tree regressor में कि आपके पास जो भी डाटा सेट मौजूद है, जो भी एक्स एक्सेस पे और वाई एक्सेस में है, जब भी हम एग्जांपल सॉल्व करेंगे तो एक्स एक्सेस पे हमारे पास एक्सपीरियंस है और वाई एक्सेस पे हमारे पास सैलरी है। जो भी डाटा सेट है उसको हम डिवाइड कर देते हैं डिफरेंट पार्ट्स में, राइट। यहाँ से यहाँ तक मैंने एक पार्ट कर दिया। ये ज़रूरी नहीं है कि ये पार्ट बड़ा होगा, ये छोटा होगा, ये बड़ा होगा। आप उसको किसी तरह भी अपने डाटा को डिवाइड कर सकते हैं। आप एक यहाँ लाइन लगा लें, आप एक यहाँ लाइन लगा लें, फिर क्या होगा, यहाँ से यहाँ तक एक डाटा ये बन गया आपके पास एक पार्ट, यहाँ से यहाँ तक एक पार्ट बन गया। आपने ईच पार्ट में जो डाटा पॉइंट्स हैं उन सब का एवरेज लेना है। तो सपोज इसका एवरेज ये आ गया हमारे पास, ये एक डमी डाटा है, राइट। इस पार्ट का एवरेज ये आ गया, इस पार्ट का एवरेज ये आ गया। उसके बाद हम एक प्रिडिक्टेड लाइन आसानी से लगा सकते हैं decision tree regressor को यूज़ करते हुए। और decision tree regressor का सबसे ज़्यादा बड़ा फ़ायदा ये होता है कि इससे हमें जो प्रिडिक्टेड वैल्यूज़ मिलती हैं वो बिल्कुल एक्यूरेट मिलती हैं compare to support vector regressor. इसमें ये एक डिसीजन ट्री की तरह काम करता है। देखिए यहाँ मैंने एक एग्जांपल भी आपके लिए बनाई है और लास्ट लेसन में भी आपको बताया था कि ये रूट नोड है जहाँ से हम अपना क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, इसको पेरेंट नोड भी कहते हैं। सपोज मैं आपको दो ऑप्शन बता देती हूँ कि आपके पास जो है रेनी होगा कल वेदर या सनी होगा, राइट। इसको रेनी कर लेते हैं, इसको सनी कर लेते हैं हम। जो यहाँ मैं कॉन्सेप्ट बताऊंगी वही यहाँ पे भी आपने अप्लाई करना है। यहाँ हमारे पास यहाँ से ये जो आ गई इसको हम डिसीजन नोड कहते हैं, क्योंकि यहाँ से हमने एक डिसीजन लेना है, राइट। यहाँ से स्प्लिट हो गया ये एक रेनी वेदर में और एक हमारे पास सनी में। अब यहाँ से अगर मैं कहूँ कि ये ठीक है रेनी है, तो क्या आपने रेन कोट लाना है या नहीं लाना है? अगर आप कहेंगे कि नहीं लाना तो ये टर्मिनल नोड हो जाएगी, इसको हम लीफ नोड भी कहते हैं, बात ख़त्म हो गई। लेकिन आप कहते हैं यस लाना है, तो यहाँ से हम फर्दर क्वेश्चंस भी हमारे अराइज हो सकते हैं। ये फिर हमने यहाँ से डिसीजन लेना है, जहाँ यस होगा वहाँ आपने डिसीजन लेना है। फिर मैं कहूँगी कि रेन बूट भी लाने हैं, ये यहाँ पे दोनों पे अगर आप नो कर देंगे तो ये ख़त्म हो जाएगा, राइट। ज़रूरी नहीं है कि ये दो हों, ये फर्दर भी सिनेरियो बन सकता है, इसलिए ये इस तरह की एक डायग्राम बनी हुई है। अगर आप कहेंगे यस तो फिर हम फर्दर क्वेश्चन कर लेंगे, राइट। तो ये डिसीजन के तौर पे काम करता है। अब क्वेश्चन ये है कि मैंने यहाँ कार्ट क्यों लिखा है? कार्ट मैंने इसलिए यहाँ लिखा है कि decision tree regressor मैंने आपको बताया कि ये रेग्रेशन को भी सूट करता है, इसके प्रॉब्लम भी सॉल्व कर सकता है, क्लासिफिकेशन के भी सॉल्व कर सकता है, इसलिए सी से आ गया classification and regression tree, right. कोई पूछ सकता है आपको कार्ट के बारे में कि किसका शॉर्ट फॉर्म है, तो classification and regression tree is a predictive model which explains how an outcome variables value can be predicted based on other values, कि दूसरी वैल्यूज़ को मद्देनज़र रखते हुए हम प्रेडिक्टेड वैल्यूज़ कैसे हासिल कर सकते हैं। याद रहे कि decision tree regressor में हमने जो भी डाटा सेट मौजूद होगा उसको हमने डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड करना होगा, ईच पार्ट का हमने एवरेज लेना होगा और फिर हमने प्रेडिक्टिव फिर अपनी प्रेडिक्टेड लाइन जो है वो ड्रॉ करनी होगी और इससे हमें एक्यूरेट आंसर मिलता है। What does decision tree regressor do? Decision tree builds regression or classification models in the form of tree structure, जो मैंने आपको अभी ये बताया। It breaks down the data set into smaller and smaller subsets. ये जो हो गए ना, इसको हम सबसेट भी कहते हैं। ये एक सबसेट हो गया, ये एक सबसेट हो गया, ये एक सबसेट हो गया। पूरे डाटा को हमने डिफरेंट सबसेट्स में डिवाइड कर दिया। While at the same time an associated decision tree is incrementally developed, decision tree trees can handle both categorical and numerical data, right. तो मुझे यहाँ से उम्मीद है कि कॉन्सेप्ट आपको समझ में हो गया, समझ में आ गया होगा। डाटा मैं आपको दिखा देती हूँ, जो डाटा भी हमने यूज़ करना है ये सी एस वी फाइल में मौजूद है हमारे पास। ये सैलरी का कॉलम है, ये एक्सपीरियंस का कॉलम है। देखिए एक साल का एक्सपीरियंस है तो वन थाउजेंड है, टू टू ईयर्स का एक्सपीरियंस है तो इलेवन हंड्रेड है। हमने क्या है इनको डिवाइड सपोज ये मैंने किया हुआ है डिफरेंट सेट्स में या सब सेट्स में इन दोनों का हमने एवरेज, इन दोनों के दरमियान का एवरेज लेना होगा, इन दोनों के दरमियान का एवरेज लेना होगा। इस तरह हमारी ये लाइन बनेगी। सो फार आप देख रहे हैं कि ग्राफ इस तरह है, लेकिन जब हम पाइथन पे काम करेंगे तो मैं आपको बताऊंगी कि इनका जब एवरेज पॉइंट लेंगे, हम इस पॉइंट और इस पॉइंट का एवरेज पॉइंट लेंगे, इसका और इसका हम एवरेज लेंगे, तो उस वक्त जो लाइन होगी वो किस तरह बनेगी हमारी decision tree regressor में, जिसकी वजह से हमें अपनी प्रिडिक्टिव वैल्यूज़ जो हैं, जो हम प्रिडिक्ट करेंगे वो बिल्कुल एक्यूरेट आएंगी। राइट, काम शुरू करते हैं, बहुत ज़्यादा आसान है। सबसे पहले आपने क्या करना होगा, लाइब्रेरीज को इंपोर्ट करना होगा, और ये मैं काफ़ी बार आपको बता चुकी हूँ। पेंडा से हम डाटा को विजुअलाइज करते हैं, नमपाई अगर अरे बनानी हो हमें, राइट, इस पर भी मैं काफ़ी अच्छी बार आप तरह आपको बता चुकी हूँ। और अगर ग्राफ बनाने होंगे तो मैटप्लॉटलिब को आपने इंपोर्ट करना होगा। ये तीनों लाइब्रेरीज हम यहाँ यूज़ करेंगे, ये आपके पास एग्जीक्यूट हो गई। स्टेप्स क्या हैं, जो भी डाटा फ्रेम है जो भी मैंने आपको दिखाया है एक्सेल सी एस वी फाइल, सबसे पहले हमने यहाँ इंपोर्ट करना है उसको जुपिटर नोटबुक में। उसके बाद एक्स और वाई वेरिएबल बनाने हैं। वाई डिपेंडेंट वेरिएबल होगा जो हम वाई एक्सेस पे लेंगे, एक्स एक्सेस पे हमने इंडिपेंडेंट वेरिएबल लेने होते हैं। साइकिट लर्न से हमें क्या इंपोर्ट करना है, decision tree regressor, और फिर इसी का हमने ऑब्जेक्ट तैयार करना होगा, फिर हम फिट करवाएंगे प्रेडिक्ट ग्राफ और स्कोर, राइट। तो सबसे पहले हम अपना डाटा फ्रेम जो हमारे पास मौजूद है वो हम यहाँ इंपोर्ट करवाते हैं। उसको मैंने डीएफ का नाम दे दिया, ये पेंडास से आएगा और पेंडास लाइब्रेरी ऑलरेडी मैंने यहाँ इंपोर्ट कर ली है। इस पर मैं टाइम नहीं लगाऊंगी क्योंकि काफ़ी बार बता चुकी हूँ। ये डाटा आपके पास आ गया, राइट। इसकी आपने शेप चेक करनी है, कितने रिकॉर्ड्स हैं, कितने रिकॉर्ड्स हैं, कितने रोज़ हैं, कितने कॉलम्स हैं। ये रोज़ हैं। आप यहाँ कहेंगे कि ये 11 है क्योंकि ये इंडेक्स 0 से शुरू होता है, इसलिए ये 12 ही रिकॉर्ड्स हैं। आप काउंट करके देख लें, दो कॉलम्स हैं। उसके बाद हमने वेरिएबल बनाने हैं। आई लॉक है, आई लॉक का मीनिंग है कि यहाँ पे आपने इंडेक्स लिखने हैं, कॉलम से पहले कुछ नहीं है, इट मीन्स के सारे रिकॉर्ड आ जाएं, यानी 12 रिकॉर्ड्स आ जाएं। और सेंटर वाला क्या बताता है आपको कि कौन सा आपको कॉलम चाहिए, और एक्सपीरियंस 0 यानी 0 से इंडेक्स स्टार्ट होता है, ये चाहिए। लास्ट वाला आपको बताता है कि ये हमें नहीं चाहिए, सैलरी हमें नहीं चाहिए, इसको एग्जीक्यूट करवा देंगे। देखें एक्सपीरियंस आ गया, एक्स एक्सिस पे हमने एक्सपीरियंस ले लिया, वाई एक्सिस पे हमें सैलरी चाहिए तो आपने इस तरह की कोडिंग लिखनी है। ये हमारे पास आ गई। जब हम हमें आपको चले बाद में बताती हूँ। डी, डी टाइप है, इसका डाटा टाइप चेक करना है, दोनों इंटीजर हैं। ये हमने जो डाटा को थोड़ा सा विजुअलाइज कर लिया। अब हमने अपनी इंपोर्ट करनी है लाइब्रेरी, लाइब सॉरी क्लास जो है decision tree regressor इंपोर्ट करना है हमने। एस के लर्न से कैसे लिखना होगा, from S K learn dot tree Import decision tree regressor, ये क्लास है, इसका हमने ऑब्जेक्ट बनाना है। एज इट इज़ आपने लिखना है D capital T capital R capital, parenthesis लगा लें। इसको मैंने डी टी यानी decision tree underscore regressor इसका नाम दे दिया वेरिएबल का। आपने जो भी आप चाहते हैं दे दें, लेकिन कोशिश कीजिए कि नाम मीनिंगफुल होना चाहिए। अब क्या करना है, जब ऑब्जेक्ट तैयार हो गया इसको हमने फिट करवाना है और फिट में हमने एक्स और वाई वेरिएबल बनाए हैं सो फार। तो यही हमारे पास है, ये बिल्कुल हमारा एग्जीक्यूट हो गया, हमारी ये डीसी ऑब्जेक्ट भी क्रिएट हो गया। अब हमने अपने डाटा को विजुअलाइज करना है। P L T dot scatter X और वाई में कलर इसका ग्रीन है, चाहें तो आप कंप्लीट ग्रीन लिख लें या जी भी लिख लें, आप इसको रेड लिख के ब्लू कुछ भी ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पे आप एक्स लिखेंगे, आपने प्लॉटिंग करनी है और प्रिडिक्ट करना है with respect to what, with respect to X. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। यहाँ जो भी आपने ऑब्जेक्ट बनाया है उसको वेरिएबल को नाम दिया है, मैंने decision tree under इसको रेक का नाम दिया है, डॉट प्रिडिक्ट एक्स, राइट। और यहाँ पे हमने इसको जो लेबल तैयार कर ली है, मैं इसको एग्जीक्यूट करवाती हूँ तो आप देखें सारे पॉइंट्स कवर हो गए decision tree regressor में compare to support vector regressor. Support vector में क्या होता है कि ये सारे कवर नहीं होते, ये इसकी लाइन क्लोज क्लोज हो, हो जाती है कुछ पॉइंट में, तो उससे हमें इतने एक्यूरेट प्रिडिक्शन नहीं होती जितनी डिसीजन ट्री से होती है। आपके सामने है ये ऑब्वियस, राइट। तो अब क्या है, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया था कि हम अपने डाटा को डिवाइड कर लेते हैं पार्ट्स में और फिर ईच पार्ट का हमने एवरेज लेना होता है। तो यहाँ से यहाँ तक ये दो पॉइंट्स हैं, इन दोनों का हमें यहाँ पे एक एवरेज पॉइंट चाहिए, इन दोनों का यहाँ हमें एक एवरेज पॉइंट चाहिए, राइट। तो उससे हमें क्या होगा, बिल्कुल एक्यूरेट वैल्यूज़ हमें मिलेंगी। तो हम इस अपने इस ग्राफ को और ज़्यादा इन्हेंस करते हैं, इसको हम और बेहतर तरीके से विजुअलाइज करने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से जिसकी वजह से हमें अब इसको अपनी रेजोल्यूशन को आ, थोड़ा इन्हेंस करना होगा। कैसे होगा, एक वेरिएबल बना लें, कुछ भी आप नाम लिख लें, decision tree regressor ग्रिड लिख लें, कुछ भी लिख लें। मैंने एक्स ग्रिड इसलिए लिखा है कि जो एक्स एक्सेस में मेरे पास एक्सपीरियंस है उसको मैं मॉडिफाई कर रही हूँ, उसको मैं एनहेंस कर रही हूँ, राइट। तो जहाँ पे अब हमने एक्स लिखा होगा वहाँ हम एक्स अंडरस्कोर ग्रिड यूज़ करेंगे, N P dot arrange, right. ये नमपाई का फंक्शन है और याद रहे अक्सर स्टूडेंट यहाँ डबल आर लिख के एरर कर देते हैं, जिससे काफ़ी टाइम ज़ाया हो जाता है। ये रेंज है, इसलिए सिर्फ अरेंज, राइट, सिंगल आर आएगा। जो भी आपके पास डाटा मौजूद है उसकी मिनिमम वैल्यू और मैक्सिमम वैल्यू को आपने कंसीडर करना है। और उसके बाद ये मैंने पॉइंट वन यहाँ रेजोल्यूशन के लिए लिखा है। जब मैं ग्राफ बनाऊंगी तो आपको क्लियर हो जाएगा। आपका होमवर्क ये, आप इसको point three, point four, point five करके चेक करें, आपको ग्राफ में बिल्कुल क्लियर डिफरेंस नज़र आएगा, इसलिए मैंने यहाँ पॉइंट वन लिखा है और हाईली रिकमेंड करूँगी कि आप यहाँ यही लिख लें। फिर हमने इसको रीशेप करना है, जो एक्स ग्रिड है इसको हमने रीशेप करना है विथ रिस्पेक्ट टू लेंथ। तो देखिए मैंने ये दो लाइंस एक्स्ट्रा यहाँ लिखी हैं इसकी रेजोल्यूशन को इन्हेंस करने के लिए, ताकि हम इसको ग्राफ को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर सकें, हम अपनी हमारी जो प्रिडिक्शन वैल्यूज़ आएंगी वो और ज़्यादा एक्यूरेट होंगी। अब क्या है कि जो पीएलटी प्लॉट हमने बनाना है उसमें जो एक्स यहाँ लिखा था उसकी जगह हम एक्स ग्रिड लिखेंगे, एक्स ग्रिड लिखेंगे, राइट। और जो हम प्रिडिक्शन कर रहे थे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स उसकी जगह भी हम एक्स ग्रिड लिखेंगे। बाकी आपने एज इट इज़ रहने दें। और इसको जब मैं एग्जीक्यूट करवाती हूँ और ये जो इसकी लेबल है, जो हेडिंग है, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, decision tree regressor, राइट। अब आप देखें कि आपका ग्राफ कितना अच्छा बन गया और ये आपकी मिड यानी एवरेज वैल्यूज आ गई दोनों, दोनों पॉइंट्स के दरमियान। अब इससे क्या होगा, इससे जब हम इसकी प्रिडिक्शन करवाएंगे, यहाँ मैं कह देती हूँ कि अगर एक साल का, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, राइट। इसको मैं कमेंट कर देती हूँ। अगर वन ईयर का एक्सपीरियंस है तो उसकी कितनी सैलरी होगी, वन थाउजेंड। इसको हम चेक करते हैं यहाँ जाके, देखिए वन ईयर का है, वन ईयर पे कितनी सैलरी है, वन थाउजेंड है। ट्वेल्व ईयर्स पे कितनी है, सेवेंटी फाइव हंड्रेड है, राइट। इसको भी इलेवन को भी देख लें, यहाँ सिक्स थाउजेंड है। इस तरह आप थोड़ा सा काम जब खुद करेंगे तो आप ज़्यादा सीखेंगे। इसको मैं ट्वेल्व करके आपको बता देती हूँ। ट्वेल्व में देखें सेवेंटी फाइव हंड्रेड थी, सेवेंटी फाइव हंड्रेड आ गई। तो डिसीजन ट्री से क्या हुआ कि decision tree regressor से कि इसने आपको एक्यूरेट रिजल्ट दिया। हमारे पास जो भी डाटा सेट था उसको हमने डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, ईच पार्ट का हम एवरेज लेते हैं और फिर हमने अपनी लाइन ड्रॉ की। इसका अगर आपने स्कोर चेक करना, आप इसका स्कोर चेक कर लें, वन वन मीन्स के मॉडल बहुत ज़्यादा एक्यूरेट बना है। तो सिंपल आपने क्या करना होगा कि इस तरह ये दो लाइंस आपने एक्स्ट्रा ऐड करनी है अपने ग्राफ में, जिसकी वजह से आपको उसका एवरेज मिल जाएगा और जिसकी वजह से आपको आपकी प्रिडिक्शन जो है बहुत ज़्यादा एक्यूरेट आएगी। अब आप four years, five years, six years लिख के देखें, ये आपका होमवर्क है, आपको एक्यूरेट जो जहाँ लिखी है। सपोर्ट वेक्टर रेग्रेसर में इतना एक्यूरेट रिजल्ट नहीं था, लेकिन डिसीजन रेग्रेसर में, ट्री रेग्रेसर में हमारे पास एक्यूरेट रिजल्ट आए हैं। तो मुझे मालूम, उम्मीद है कि ये आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा। आप इसी तरह का सिनेरियो बना लें, इसी तरह का डाटा बना लें और उस पर आप प्रैक्टिस कीजिए। लेकिन अगर कोई पॉइंट समझ में नहीं आया तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर पूछ सकते हैं। साथ में आपने Saima Academy को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में और बहुत शुक्रिया।